इधर CM Vishnu Deo Sai ने PM modi को पत्र लिखा है। छत्तीसगढ़ की तरफ से पीएम का आभार जताया है। पीएम ने दरअसल अपने संबोधन में छत्तीसगढ़ का जिक्र किया था, mata shabri की भक्ति का जिक्र किया था। Ayodhya में प्रधानमंत्री ने शबरी नारायण का जिक्र किया था। सीएम साय ने पत्र लिखकर प्रधानमंत्री का आभार जताया है। इधर डेप्यूटी सीएम अरुण साव ने कहा है कि धर्मांतरण पर कानून बनाया जा सकता है। सरकार धर्मांतरण रोकने के लिए हर वो कदम उठाएगी जो जरूरी है ताकि प्रदेश में धर्मांतरण रोका जा सके और छत्तीसगढ़ की डेमोग्राफी ना बदले।
धर्मांतरण रोकने के लिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार हर वो उपाय करेगी जो धर्मांतरण को रोके, छत्तीसगढ़ की डेमोक्रेसी खराब, छत्तीसगढ़ की डेमोग्राफी न बदले और छत्तीसगढ़ में जो हमारी संस्कृति सभ्यता है उस पर किसी तरह का विपरीत प्रभाव न पड़े। इस नाते धर्मांतरण रोकने के लिए हर वो उपाय हमारी सरकार करेगी।
इधर भिलाई की महिलाओं ने प्रधानमंत्री मोदी को पत्र लिखा है और उन वेब सीरीज पर रोक लगाने की मांग की गई है जिसमें गालियां दी जाती हैं। ऐसी वेब सीरीज बनाने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई की मांग की गई है, कानून बनाने की अपील की गई है। इन महिलाओं का कहना है कि महिलाओं को दी जाने वाली गालियों पर रोक लगाने से उनका सम्मान बढ़ेगा और राम राज्य की कल्पना भी साकार हो सकेगी।
गालियों पर रोक लगे, इसके लिए एक कड़ा कानून का प्रावधान हो कि कोई गाली देते हुए सुनाई दे गया तो उसके लिए कोई सज़ा का प्रावधान हो कि ये गालियों का बंद होना चाहिए। उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वेब सीरीज़ पर रोक लगना। पहले भी कई विषयों पर फिल्में, शॉर्ट फिल्में, वेब सीरीज़ बनती हैं। पंचायत और गुल्लक जैसी सीरीज़ क्यों इतनी हिट होती है? मतलब असली जनमानस अच्छी बातों को ही चाहता है।
खबर कोरबा से, यहां 67वीं शालेय राष्ट्रीय बेसबॉल प्रतियोगिता का आगाज हुआ। सीएसईबी ग्राउंड में ध्वजारोहण, मार्च पास्ट के साथ ही बच्चों ने सांस्कृतिक कार्यक्रमों की प्रस्तुति भी दी। इस प्रतियोगिता में देश भर के 14 राज्यों के 800 से ज्यादा खिलाड़ी और कोच शामिल हो रहे हैं। इस मौके पर मंत्री लखनलाल देवांगन ने कहा कि यह गौरव की बात है, राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता की मेजबानी का मौका छत्तीसगढ़ के कोरबा को मिला है।
ये राष्ट्रीय स्तर का खेल का आयोजन कोरबा को मिला और कोरबा वासियों के लिए गौरव का विषय है कि इसमें हमारे कई अन्य प्रदेश के बच्चे यहाँ पर खेलने के लिए पहुँचे हैं। निश्चित तौर पर अलग-अलग प्रदेशों में अलग-अलग बोली भाषा और एक साथ हमारे खिलाड़ी बैठकर बातचीत करेंगे, उस प्रदेश का कल्चर के बारे में भी समझेंगे, बातचीत को भी समझेंगे और आपसी भाईचारा प्रेम भी होगा, उनका एक दूसरे से मित्रता भी बढ़ेगी।
स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा कोरबा जिले को इस बार राष्ट्रीय शालेय स्तर स्तरीय क्रीड़ा प्रतियोगिता की मेजबानी मिली है। विभाग की तरफ से इसका आयोजन किया गया है। इसमें भारत के विभिन्न राज्यों से खिलाड़ी यहाँ पर आए हैं और उन सबों को यहाँ पे आज माननीय मुख्य अतिथि महोदय, छत्तीसगढ़ शासन के कैबिनेट मंत्री महोदय की उपस्थिति में इस कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। सभी खिलाड़ियों को बेहतर खेल प्रदर्शन के लिए शुभकामनाएं दी।
इधर जगदलपुर के बर्ड पार्क में ऑस्ट्रेलिया के राष्ट्रीय पक्षी को देखने के लिए लोगों की भीड़ उमड़ रही है। एमू एमू को देखने के लिए लोग पहुंच रहे हैं। गौरतलब है कि यहाँ के बर्ड पार्क में 80 प्रजातियों के पक्षी रखे गए हैं, लेकिन ऑस्ट्रेलिया का राष्ट्रीय पक्षी लोगों के लिए आकर्षण का केंद्र बना हुआ है।
हाँ, वे जू देखने ही आए थे, सुने ना इसके बारे में तो यहाँ देखने आए थे, बहुत अच्छा लगा घूम के।
हाँ। हाँ। राष्ट्रीय पक्षी ऑस्ट्रेलिया का है देखे?
हाँ देखे ना।
कभी देखे थे क्या?
नहीं नहीं देखे थे, पर अभी देखे अच्छा लगा देख के। रंग बिरंगी पक्षियों को देख के बहुत अच्छा लगा, खासकर ये जो ऑस्ट्रेलिया से लाए हैं जो बहुत अच्छा है।
जी, जी, जी। जी, जी।
अभी पिछले वर्षों में वहाँ बर्ड पार्क शुरू किया गया है, जिसमें 80 प्रजाति से ज़्यादा जो है बर्ड्स हैं और ख़ास अट्रैक्शन जो है ऑस्ट्रेलिया में पाया जाने वाला जो एमू पक्षी है, जो कि दुनिया का सेकंड लार्जेस्ट जो है नॉन फ्लाइंग बर्ड है। प्रथम स्थान में ऑस्ट्रिच होता है, सेकंड में एमू होता है, जिसे देखने के लिए बड़ी संख्या में जो है पर्यटक हमारे यहाँ आ रहे हैं और जिससे लामनी पार्क का जो है राजस्व है बड़ी मतलब लगातार बढ़ रहा है। इस बार पहली बार जो है तीस लाख रुपए से ज़्यादा एक, एक साल में राजस्व प्राप्त हुआ और इससे करीबन 25 जो स्व सहायता समूह के सदस्य हैं उनको साल भर के लिए रोज़गार हम देने में सफल हो रहे हैं।